GMAT Foundation भारत जोडो यात्रा के मिशन का समर्थन करता है और रोजगार की तलाश कर रहे सनाथों को जोडने के लिए देश भर में रोजगार मेले का आयोजन करता है। हम नई नौकरियों के द्वार खोलते हैं और लोगों को मात्र पाँच दिनों के प्रशिक्षन के बाद GMAT Foundation में व्यावसाय गतिविधियों में काम के लिए उनकी भरती की जाती है अन्यथा वे अपनी नई एंटर्प्राइस खोलने के लिए स्वतन्त रहें। विडियो में आगे की स्लाइड्स में बिजनेस विस्तार गतिविधियों पर चर्चा करेंगे। कभी भी शामिल होंगे। उन्होंने यात्रा का समर्थन करने के लिए ठोस भाशन दिये जिससे जनता उत्सुकता से उनकी राह देख रही थी लेकिन जनता अब निराश है कि वह अभी तक शामिल नहीं हुए। कल आज यात्रा उत्तर प्रदेश में आखरी दिन है कल यत्र हरियाना में प्रवेश करेगी। उत्तर प्रदेश यात्रा में किसी भी दिन वरुन को नहीं देखना जनता के लिए दुख़द है। वह इस एतिहासिक घटना का हिस्सा बनने की हिम्मत नहीं जुटा पाए। वे पिये मोधी का विरोध करने की हिम्मत नहीं कर सके। कॉम्रेस अध्यक्ष, पूरी कॉम्रेस पार्टी और उत्तर प्रदेश की जनता मौजूदा मुद्दे पर वरुन गांधी के रुक से आहत हुई है। ये यात्रा देश का सपना है, देश की उम्मीद है। यात्रा सभी के दिलों को चू रही है और लोगों को सोचने पर मजबूर कर रही है। यहां एक साहसिक निर्णय है कि भारत जोडो यात्रा में राहुल गांधी को नारी शक्ती का साथ मिला। उत्तर प्रदेश में राहुल गांधी के साथ अनेक प्रतिष्ठित लोग कदमताल करते दिखाई देते हैं। आज राहुल गांधी को दूरदर्शन कलाकार काम्या पंजाबी का साथ मिला। मुख्यधारा का मीडिया तो मर चुका है। इसलिए अभिनेता और खिलाडियों को भारत जोडो यात्रा मिशन के लिए बहतर प्रतिक्रिया देना चाहिए। कभी कभी ऐसा लगता है कि राहुल गांधी जी असली प्रधान मंत्री है जो 3500 किलोमीटर पैदल चल रही है और जनता की समस्याओं को सुन रही है। जबकि अमीर वर्क के लोगों को लोग कल्यान की सबसे कम परवाह है, आठ साल में सबसे अधिक बेरोजगारी संकट, डीजल पेट्रोल, LPG सिलेंडर की सबसे अधिक कीमत वृध्धी आदी समस्याएं उन्हें दिखती नहीं है। GMAT Foundation देश भर में रोजगार मेले से लोगों को नौकरियों के नेटवर्क में ऑनलाइन से जोडता है। रोजगार मेले में हम उन लोगों को जोडते हैं, जिनके पास किसी नई खोज अथवा तकनीक का पेटेंट या कॉपी राइट प्राप्त हैं, अधिकतर रिसर्च स्कॉलर्स अपनी खोज का लाभ नहीं उठा पाते हैं, हम उनकी खोज के फ्रैंचाइजी मॉडल विक्सित करते हैं, और मार्केटिंग में रिसर्च स्कॉलर्स को सहीओ करते हैं. इस प्रकार रिसर्च स्कॉलर्स को अपनी खोज की सही कीमत प्राप्त करने में मदद मिलती हैं. नौकरियों के नेटवर्क में हम फ्रैंचाइजी मॉडल की ट्रेनिंग से लोगों को उद्यमशील कैरियर शुरू करने के अवसर प्रदान करते हैं दिगरी, डिपलोमा या अन्य किसी कोर्स का सर्टिफिकेट देने वाली संस्था की जिम्मेदारी है कि वहाँ छात्रों को नौकरियां उपलप्ट कराएं रोजगार मेले में निमलिखित जॉब्स के लिए लोगों की भरती करते हैं एक, रोजगार मेला मैनेजमेंट टीम दो, इंस्टूमेंट प्रोडक्शन और मार्केटिंग टीम तीन, बी ओटी सोशल इंजिनेरिंग प्रोजेक्स प्लानिंग और एग्जिकूशन टीम चार, एदुकेशन रफॉर्म वीडियो मेकिंग टीम सभी जॉब में पार्ट टाइम, वर्क फ्रॉम होम भी आप्शन हो सकता है अधिक जानकारी के लिए जीमेट फाउंडेशन, एबी आठ, आदर्श नगर, दुर्ग, छतीसकड, केवल जरूरतमन्द व्यक्ती ही संपर्क करे फोन नंबर 975503 होंगी भविश के जल संकटों को दूर करने के लिए जल जीवन मिशन 36 कड मौडल प्रस्तुत है इस क्षेतर में पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप करने की कोई आवशक्ता नहीं है जल संकट को दूर करने के लिए राश्चिय महत्व की परियोजना जैसे जल जीवन मिशन 36 कड मौडल विक्सित किया है इस परियोजना में समुदरी जल को नदी के उदगम स्थल पर पाइप और पंप की सहायता से पहुचाया जाता है मार्ग में उचित स्थान पर जल जील का निर्मार होता है कॉंग्रेस कार्य करताओं से अनुरोध है कि वे श्री राहुल जी से प्रस्ताविक 36 कड मौडल को प्रदेश में लागू करवाने की पहल करे जिससे लाखो लोगों को रोजगार मिल सके क्रिप जल जीवन मिशन को सफल बनाने के लिए आवशक है कि निकटम समुद्र तट से पानी को लिफ्ट करके सुखागरस स्थानों में पानी की जील निर्मान करते हुए नदी के उदगम स्थल में भेज दिया जाय चित्र में सीवाटर रिसाइक्लिंग को दिखाया है इश्वर ने हमें आधा जल चक्र दिया है और पाइपलाइन नेटवर्क से पानी को उठा कर नदी के उदगम स्थल तक पंप की सहायता से पहुचा कर जल चक्र को पूरा किया जा सकता है रास्ते में उप्युक्त उचाई पर विशाल समुदरी जल जील का निर्मान करके संद्रहीत पानी से नमक निकालने के सन्यंत्र लगाए जाएंगे नमक मुक्त पानी को राज्य में बहने वाली नदियों में छोड़ा जाएगा इससे नदी और जमीन के जलस्तर में कभी कमी नहीं होगी यह सोचने का विशय है कि करोडों लोगों को रोजगार देने वाली इस सोशल इंजिनियरिंग परियोजना की ओर 36 गड़ सरकार का ध्यान किसी अधिकारी द्वारा अभी तक क्यों नहीं लाया गया ANCVT द्वारा इंजिनियरिंग ड्राइंग एंड कैड ओपरेटर सीनियर लैंड सर्वेर राधी विशो में जॉब सर्टिफिकेट की ट्रेनिंग दी जाती है सभी प्रशिक्षन पार्थेक्रमों में प्रयोक्षाला निर्मान पर 25 लाख रुपए के उपकरणों की आवशक्ता होती है ग्रामेन क्षेत्रों में संचालित अधिकान संस्थानों में भारी निधी के कारण 36 कड राज्य में उपरोक्त पार्थेत्रम उपलब्ध नहीं है छात्रों को प्रशिक्षन लेने के लिए बड़े शहरों में जाना पड़ता है GMAT Foundation दुर्ग में इन पार्थेत्रमों में आवशक प्रयोक्षाला उपकरण की लागत को आधुनिक तक्नीकी से नए उपकरण DLS के निर्मान और सौफ्ट्वेर विक्सित करके बहुत कम कर दिया है अब ये कोर्स ग्रामेन क्षेत्रों के ITI संस्थानों में भी उपलब्ध है GMAT Foundation आयोजित रोजगार मेले से किसी भी दिगरी डिपलोमा पाई छात्रों को सिलेक्ट कर मात्र पाँच दिनों की ट्रेनिंग के बाद कैड ऑपरेटर Senior Land Survey Tutors नियुक्ती पत्र प्रदान कर अपने संस्थान में नौकरी देता है हमारे पास कई और जॉब देने वाले फ्रेंचाइजी मॉडल तयार हैं जिनके माध्यम से हम लोगों को जोडते हैं और उन्हें स्वरोजगार करते हैं कृप्या संपर्क करे धन्यवाद